हेलो बच्चो आज हम पाठ तेरा खादे उत्पादा निवं प्रबंधन के बारे में पढ़ेंगे बच्चो हमारे जीवन की बहुत सारी आवशक्ताएं होती हैं उसमें से आहार है आवास है आवरन है यहने हम जहां भी रहते हैं जो भी भोजन ग्रहन करते हैं या हम जो भी पहनते हैं यह सब कुछ हमारे जीवन की बहुती महत्वपुन आवशक्ताएं होती हैं और भोजन संबंधित जो भी कारे होते हैं, क्रिशी करते हैं, जो भी क्रिशक, तो वो किस-किस योजनाओं के तहत करते हैं, किस प्रकार की विधियों को अपनाते हैं, किस प्रकार से जादा से जादा उत्पादन को बढ़ा सकें, इस तरह के जो भी कारे करते हैं, तो इसी को हम क्रिशी मात्रा में उत्पादन एवं प्रबंधन के तकनीकी ज्ञान को क्रिशी विज्ञान यहां जो क्रिशी विज्ञान शब्द है वह केवल पसल से संबंधित नहीं है यहां पर क्रिशी विज्ञान पश्मों के अधिक मात्रा में उत्पादन से भी संबंधित है और उसको कैसे हम मैनेज करें, कैसे हम प्रबंधन करें, किस प्रकार की तक्निकों को अपनाएं, जिससे हम जादा से जादा उत्पादन ले सकें, इसे हम कहते हैं ग्रिशी विज्ञान, तो मनुष्य सहीद जो भी जीव जनतु होते हैं, वे अपना भोजन ग्रहन करने के लिए प्रत्यक्ष र किसी स्थान विशेष पर उगाय गए एक ही प्रकार के पौधों को फसल कहते हैं, जैसे अगर हम धान लगाते हैं, तो एक ही खेत पर हम पूरा धान लगाते हैं, तो वो क्या होगा? धान की फसल हो गई, तो इसी को कहते हैं कि चुकि हमें चावल प्राप्त करना है, तो हमा उसके बाद वह धान हम दूसरे खेत में लगा दिये और उसके साथ हम गेहूं लगा दिये ऐसा नहीं करते हैं। एक खेत है तो एक निश्चित जगह का चुनाओं करते हैं और उस चुनी हुई जगह पर हम निश्चित मातरा में जितना हमें धान लगाना है वो लगाते हैं तो एक निश्शित जगह पर एक निश्शित उद्देश से एक ही प्रकार के पौधों को हम लगाते हैं इसे हम फसल कहते हैं विभिन प्रकार के जो फसलों को उगाना और उनसे उपज प्राप्त करना ये कहलाता है क्रिशी क्रिशी सब्द से हम बहुत अच्छे से परिचित हैं कि हम अलग-अलग प्रकार के फसल को उगाते हैं कोई क्रिशक धान उगाता है कोई क्रिशक यह उगाता है तो इस कारे को जो करते हैं वे क्रिशक हैं और जो यहां पर विभिन प्रकार के फसल को उगाते हैं, तो यह कौन-कौन सी फसल होती हैं, उससे हम उबज प्राप्त करते हैं, तो यह पूरा जो मेथर्ड है या पूरा जो प्रोसेस है, यह कहलाता है क्रिशी. क्रिशी से संबंदित जो वैवसाय हैं या क्रिया कलाप हैं, उनमें कुकुट पालन भी है, पशुपालन भी है, मद से पालन, मदुमक्खी पालन, मश्रूम का उत्पादन, यह सब भी क्रिशी में सम्मिलित किया गया है. तो माना उप्योगी विभिन फसलों एवं जन्तूओं के अधिक मात्रा में उत्पादन, यहां जो शब्द हमने देखा, जन्तूओं के अधिक मात्रा में उत्पादन, तो देखिए आप पशुपालन, कुकुट पालन, वैसे ही मदुमक्खी पालन, मश्रूम उत्पादन, बजन नहीं, यह सब प्रकार के फसलों को एक निष्यत देश एक निष्यत पर लगाना एक प्रकार के फसल या एखुऽार की प्रकार की जतने भी पौधे नों को जो सम्मिलित रूप है इन सब का जो प्रबंधन है इसका तक्नीकी ज्ञान यहीं कहलाता है कृषिविज्ञान देखिए मध्सपालन यहां पर और यह है मधुमक्ही पालन फसलों की जो वढ़ोत्री होती है या फसलों का जो उत्पादन होता है वह प्रकृति पर निर्भर हो यहां पर अधिक बारिश होती है तो यहां इस प्रकार की फसल होनी चाहिए यहां कम गर्मी होती है या अधिक गर्मी होती है तो अलग प्रकार की फसल होनी चाहिए तो हर जगा का जो वायू मंडल है वह अलग-अलग प्रकार के ग्रिशी के लिए या अलग-अलग प्रकार के क्रिशी के उत्पादन के लिए महत्यपुन होता है या विशिष्ट होता है तो पादन को प्रभावित करने वाले कारक यदी हम देखेंगे तो मिट्टी है वर्षा की मात्रा यानि कहीं अधिक वारिश हो सकती है कहीं कम वारिश हो सकती है कहीं मध्यम वारिश हो सकती है प्रक प्रकार है खरीव फसल दूसरा प्रकार है रभी फसल और तीसरा प्रकार है जायत फसल तो अब हम जानेंगे खरीव की फसल क्या है खरीव की फसल को अधिक पानी एवं तापमान की आवशक्ता होती है इन्हें वर्षा रितू में उगाया जाता है जैसा कि हमने देखा कि अध मांसुन प्रारम होता है और जो इनका कटाई का समय होता है वह अक्टूबर और नौवंबर होता है तो देखिए कौन-कौन से फसल हैं जिन्हें हम खरीफ फसल के अंतरगत रखते हैं यहां पर देखिए यहां चावल, मक्का, सोयाबीन, गन्ना, मुंफली और कपास तो यह आनेंगे रभी फसल तो इन फसलों के लिए नमी एवं कम तापमान की अवश्यक्ता होती है तो इन्हें शीतरितु में उगाया जाता है क्योंकि शीतरितु में तापमान कम होता है और इनके बोने का जो समय है वह अक्टूबर नौवंबर होता है और कटाई का जो समय है वह मार्च अप्रेल होता है तो चलिए अब हम जानते हैं इसके कौन-कौन से उदाहरण है तो यहां देखिए गेहू है चना है, आलू सरसो, धनिया और जो तो यह सब जो भी फसल हैं यह सब रभी फसल होते हैं जायत फसल है ना और मार्च से मई महिने में इनकी फसलें तयार हो जाती हैं तो इसमें सूरज मुखी, मूंफली, ककड़ी, तर्बूज, खर्बूज, ये सारी चीज़े होती हैं क्रिशी पद्धतियां यानि जब भी हम किसी फसल को उगाते हैं या हम अलग अलग जो जन्तों के उत्पादन संबंधी जो हैं मदुमक्खी पालन, मद्सिपालन, कुकुट पालन ये सब जो क्रियाएं होती हैं या ये सब जो उनके उत्पादन के बढ़ाने के लिए जो भी कारे किया जाता है वह नियमित धंग से होना चाहिए एक सुचारोबध तरीके से होना चाहिए यही होगी क्रिशी पद्धती तो किसान उपलब्ध जमेन पर फसलों का अधिक से अधिक उत्पादन करने का प्रयास करते हैं तो प्रतेक किसान का यही लक्षे होता है कि वह अपनी जो उपलब्ध भूमी है उसमें फसलों का अधिकता मुत्पादन कर सके तो वह विभिन तयारियां करते हैं उसके लिए क्रिया कलाब करते हैं कि कैसे हम अपने फसल के उत्पादन को बढ़ाए तो उसके लिए विभिन प्रकार के तरीकों को अपनाते हैं विभिन प्रकार की पध्धतियों को अपनाते हैं तो ये पध्धतियां एक निश्चित क्रमबद चरण में की जाती हैं और फसल के बोने की तैयारी से लेकर उसके पकने तक उसके पूरा संग्रहन करने तक या उसक जो उत्पाद की कटाई, उसका भंडारन, या भूमी का चुनाओ हो, बीजो का चुनाओ हो, ये सारी क्रियाएं जो हैं, यदि हम इसको क्रमबत तरीके से जमाएंगे, तो ये सब सम्मिली दुरूप से कहलाती हैं, क्रिशी पधतियां, तो कौन-कौन से स्टेप्स हैं, वो हम उनत तरीके से उसको लाना है प्रयोग में, तो उसका उपचार करना, खाद देना, सिचाई करना, निदाई करना, खर्पतवार का नियंतरन करना, फसल की कटाई करना, भंडारन करना, ये सारी चीजें जो हैं सम्मिलित होती हैं क्रिशी पधतियों में, सबसे पहले हम देख तो सबसे पहले वो अपने भूमी की तयारी करते हैं तो किसान अपने फसल के भरपूर उत्पादन के लिए एक एसी उपयुक्त भूमी का विचैन करते हैं जहांपर बीज अच्छी तरह से आसानी से अंकुरित हो जाए और उस मिट्टी में आवश्यक पोश्यक तत्व उपल अब तयारियों को हम कहेंगे भूमी की तयारी, भूमी अत्वा मिट्टी की तयारी, तो भूमी की तयारी के पहले चरण में खेत की जुताई की जाती है, इसके लिए पारंपरी खल का भी प्रयोग करते हैं, या फिर मिट्टी पलट हल का भी प्रयोग किया जाता है, जो देश देशी हल मिट्टी को चीर देते हैं और मिट्टी पलट हल जो है वो मिट्टी को चीरने के साथ साथ पलट भी देते हैं तो आप यहां पर देखिए जो अलग प्रकार के दो प्रकार के हल आपको दिखाई दे रहे हैं तो एक जो हल है वो है देशी हल और एक जो है वो मिट्ट धान की खेती के पश्चात रभी फसल के लिए भी खेत काफी कठोर हो जाता है अब उसको तैयारी करने के लिए पारंपरी खल जो है वो परियाप्त नहीं होता है तो ऐसी इस्थिती में ट्रैक्टर, पावर ट्रिलर, चलीतिया, कल्टिवेटर, रोटावेर या हैरो इनसका उ बड़ी मिट्टी है उसको थोड़ा सा रभी फसल के उपयोगत बनाया जा सके तो यहां देखिए यह चित्र है हैरो और प्रोटावेर का तो जुताई करने से क्या लाब होते हैं जब भी क्रिशक अपनी भूमी की तयारी करते हैं तो उसका पहला जो पद है वो जुताई कर करना होता है तो उसका सबसे जो मुख्ये मुख्ये जो लाब हैं वो हम देख लेंगे कि इससे मिट्टी भूरभूरी हो जाती है जिससे वहाँ वायू संचार अच्छा होने लगता है उसकी जलधारन चमता बढ़ जाती है और उसकी पौधे की जड़ बहुत आसानी से व्र जुताई की जाती है तो अलट पलट होती है मिट्टी में तो जो भी यहाँ पर अवशेस मात्रबचे होते मिट्टी में मिलते जाते हैं और यही फिर खाद का रूप ले लेते हैं रोग उत्पन करने वाले जो कीडे हैं इल्लियां हैं यह अंडे हैं जो भी यह सब जैसे ही जुताई की जाती है तो ये बाहर आ जाते हैं और धूब के असर से वे फिर नश्ट हो जाते हैं तो इनसे लगाए जाने वाले फसल को खत्रा भी होता है तो जब जुताई की जाती है तो इस प्रकार के जो कीडे हैं इलिया है वे धूब के प्रभाव में खत्म हो सकते हैं जि जो क्रिशी मित्र माने जाते हैं क्रीमी है केंचुआ है जीवाणू है फफूंध है तो इसकी वृध्धी में मदद मिलती है जिससे भूमी की जो उपजाव चमता है वो बढ़ जाती है जुताई के पहले खेत में डाले गए जो खाद हैं उर्वरक हैं समान रूप से उसका फैलाओ हो जाता है जिससे की जुताई करने पर जब छिड़काओ किया जाता है तो वो एक ही स्थान पर नहीं रहता बलकि पूरे खेत तक वह खाद या उर्वरक जो भी छिड़काओ किया समतल करना बहुत आवश्यक होता है क्योंकि अगर मिट्टी के अंदर बड़े-बड़े ढेले हैं तो फिर जड़ पुरी मिट्टी तक ठीक तरीके से नहीं बैट पाती है तो यहाँ पर जो जुताई के बाद बड़े-बड़े ढेले निकल कराते हैं तो उसको फिर समतल करना आसान हो जाता है और ये कारे बहुत जरूरी होता है और इस कारे को करने के लिए यानि धेलो को मिट्टी के रूप में परिवर्तित करने के लिए यहां पर हम प्रयोग करते हैं लकडी का पटला या सुहागा का प्रयोग किया जाता है बीजों का चयन और बीजों प्चार तो जिस भी फसल को लगाना होता है पौधे उसके उगाने होते हैं तो उसके जो पून रूप से स्वस्थ अंकुरन चमता वाले और रोग प्रतिरोधक जो बीज होते हैं उसी का चयन किया जाता है और अच्छी पैदावार के लिए प्रयास करते हैं कि समुननत यानि बहुत अधिक एडवांस जिसको कहते हैं जिसके लगाने से उत्पादन में बहुत अधिक व्रिद्धी हो वह पोशक भी हो किसी के लिए स्वास्थ के लिए किसी प्रकार का खत्रा भी नौह तो ऐसे बीज परकार पहते हैं, वो बहुत ही उन्नति हीज़ग होते हैं। इस पार्ट में हमने क्या सीखा, इस पार्ट में हमने सीखा कि क्रिशी क्या है, क्रिशी पद्धतियां क्या है, तो मानव उपयोगी फसल और पशुओं के अधिक मात्रा में उत्पादन और प्रबंधन के ही तकनीकी ज्यान को हम कहते हैं क्रिशी विज्ञान, क्रिशी भी एक प्रकार का विज्ञान ही है बच्चो क्योंकि हम यहां पर क्रमबध तरीके से हर कारी को करते हैं तभी हम अपने लक्ष तक महुच पाते हैं या क्रिशक अपने लक्ष तक महुच पाता है तो किसी भी कारी को क्रमबध तरीके से सुचारू रूप से करना यही तो विज्ञान तो क्रिशी को भी बहुत ही क्रम बद्धरीके से किया जाता है अब हम जानेंगे कि मौसम के आधार पर जो फसल है वो तीन प्रकार के होते हैं खरीब की फसल रभी और जायत की फसल खेती के लिए जो भी तैयारियां की जाती है क्रिया कलाब किये जाते हैं वे क्रिशी जो हम कहते हैं उसमें बहुत सारे पद हैं तो सबसे पहला है भूमी का चैन करना क्योंकि भूमी को चैन नहीं करेंगे तो फिर आगे का कारे कैसे करेंगे भूमी का चैन हो जाने के बाद उस भूमी की तयारी करेंगे तयारी करने के बाद बीजो का चैन बीजो कचार खाद द जाने कि क्रिशी किस तरीके से की जाती है और किस तरगे पदों का प्रयोग किया जाता है एक ही जाती के जो भिन भिन गुणवाले पौधे होते हैं उसका कृतिरिम रूप से निशेजन कराया जाता है और वांचित गुणवाले बीज को प्राप्त किया जाता है तो यह जो प फसल को लगाया जाता है, वह स्वस्थ हो, अच्छी अंकुरन चमता वाला हो, और प्रतिरोधक चमता उसमें जादा हो, ऐसे बीजों का चैन करके ही हम उस फसल के पौधे को लगाते हैं, अच्छी पैतावार के लिए ये प्रयास करना चाहिए कि हम अच्छे गुण वाले जो को ही प्रयोग मेलाएं, जोताई करने के लाव हैं कि जोताई से मिट्टी बिर्भुरी हो जाती है, उसमें अच्छी तरह वायू संचार होने लगता है, उसमें जल धारन करने की चमता है वो बढ़ जाती है, उसमें जड़ों की वृध्धी आसानी से होने लगती है, सबसे पहला प्रशन है आपके लिए कि रितुओं के आधार पर फसलों के प्रकार लिखे, दूसरा प्रशन है जोताई से क्या लाभ हैं, प्रशन तीसरा है जोताई के पारंपरिक एवं आधुनिक उपकरन कौन कौन से हैं, कृषी विज्ञान से आप क्या समझते हैं, अग आप बहुत इमानदारी से इसे हल करेंगे, ऐसा मुझे विश्वास है, और आप सभी बहुत अच्छे तरीके से इस पार्ट को समझेंगे, क्योंकि हमारी जो आवशक्ताइं हैं डैनिक जीवन की, वह इस पार्ट से संबंधित है, तो हमें अपने आवशक्ताओं के बारे में तो हम जानते हैं, लेकिन ये आवशक्ता कैसे पूरी होती है, कहां से आती है, कौन इसके पीछे महनत करते हैं, या किस तरह से हम भी उनके साथ प्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष रूप से जुड़े होते हैं, इनी सब बातों के बारे में इस पार्ट में हम पढ़ेंगे, तो आप पढ़ते रहें बच्चों और खुश रहें